Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग नागरिक शास्त्र CIVICS के आज बारहवें पार्ट को देखेंगे, जो रिवीजन क्लास के रूप में देखा जा रहा है और जो आपके GIC प्रवक्ता परीक्षा, TGT, PGT, LT grade, GDC सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके पहले का वीडियो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से ही बनाया गया है और सारे क्वेश्चन आपको महत्वपूर्ण होंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं। 51 नंबर क्वेश्चन है, अमेरिकी संघीय व्यवस्था में शक्ति विभाजन में गणना व अवशेष का सिद्धांत संबंधित है। गणना व अवशेष का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है संघ राज्यों के बीच शक्तियों के वितरण से। ठीक है, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अमेरिका में जो शक्ति विभाजन के संबंध में गणना व अवशेष के सिद्धांत को अपनाया गया है, जिसके अंतर्गत केंद्रीय सरकार और इकाइयों की सरकारें इन दोनों पक्षों में से किसी एक पक्ष की शक्तियों का जो की गणना करके जो है उन्हें निश्चित कर दिया जाता है और अवशेष सभी शक्तियां जो है दूसरे पक्ष को दे दी जाती हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 52 नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री ये नियुक्त किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ब्रिटेन का जो प्रधानमंत्री होता है, सैद्धांतिक रूप से प्रधानमंत्री की नियुक्ति सम्राट द्वारा की जाती है, किंतु व्यवहार व्यवहार में जो है लोकसदन के बहुमत दल के नेता को जो है ही सम्राट के रूप में प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त किया जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। 53 नंबर क्वेश्चन है, निर्वाचन आयोग निम्नलिखित में से किसके अधीन कार्य करता है? निर्वाचन आयोग किसके अधीन कार्य करता है? तो ये करता है गृह मंत्रालय के, कि विधि मंत्रालय के, प्रधानमंत्री सचिवालय के, तो किसी के अधीन में ये कार्य नहीं करता है। ठीक है, भारतीय संविधान में जो है निर्वाचनों के अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण को निर्वाचन आयोग में निहित करके जो है उसे अनुच्छेद 324 के तहत एक स्वतंत्र संवैधानिक निकाय के रूप में मान्यता दी गई है। ठीक है, तो ये 124 के तहत जो है स्वतंत्र संवैधानिक निकाय है, ये यह किसी के अधीन कार्य नहीं करता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 54 नंबर क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य अपने पद पर रहता है। तो संघ लोक सेवा का आयोग का जो सदस्य होता है अपने पद पर कितने दिनों के लिए रहता है? तो ये छः वर्ष तक अथवा जो है पैंसठ वर्ष की आयु जो है जो भी पहले पूरा हो, छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले पूरा हो उतने दिन तक उसका सदस्य बना रहता है। अनुच्छेद 316 में 316 के दो के अनुसार जो है संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य पैंसठ वर्ष की आयु पूरा होने तक या पद ग्रहण की तारीख से छः वर्ष तक की अवधि तक जो है तथा राज्य आयोग का संयुक्त आयोग का सदस्य जो है बासठ वर्ष की आयु पूरी कर लेने के लेने तक जो है तथा पद ग्रहण से छः वर्ष तक जो भी पहले पूरा हो अपना पद धारण करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा।
पचपन नंबर प्रश्न है, यहाँ पे दो सूची दिया गया है, एक में लेखक हैं, उनकी पुस्तकें हैं, आपको मिलान करना है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की कौन सी पुस्तक थी? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की पुस्तक थी at the feet of Mahatma Gandhi, ठीक है, at the feet of Mahatma Gandhi. और लाला लाजपत राय की कौन सी पुस्तक थी? तो लाला लाजपत राय की थी यंग इंडिया, ठीक है। और मौलाना आज़ाद का, तो मौलाना आज़ाद का था इंडियन विंस फ्रीडम, ठीक है, मौलाना आज़ाद का था इंडिया, इंडिया विंस फ्रीडम। और सुभाष चंद्र बोस का द इंडियन स्ट्रगल, ठीक है। तो चारों पुस्तकों को आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपका कौन सा कूट सही हो जाएगा? तो यहाँ पे आपका कूट सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, एक का दो, बी का एक, सी का चार, डी का तीन, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका मेल सही नहीं है? तो पॉलिटिक्स ऑस्टिन का, तो पहला ही गलत है आपका, ठीक है। पॉलिटिक्स के साथ किसका था? तो ये अरस्तु का था, ठीक है। पॉलिटिक्स नामक पुस्तक अरस्तु ने लिखा था। और lectures on principle of political observation, तो ये ग्रीन का था, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। ले, ले, लेवियाथन ये हॉब्स का था, ये भी सही है। लॉज जो, जो था वो किसका था? वो प्लेटो का था, ये भी सही है। तो कौन सा मेल नहीं है? तो ये पॉलिटिक्स आपका मेल नहीं है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टी सेवन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? यहाँ पे यह भी नेगेटिव पूछा है। तो पहला है आपका अल्पतंत्र का लौह नियम किसने दिया था? तो अल्पतंत्र का लौह नियम माइकल ने दिया था, बिल्कुल सही है, ठीक है। सामाजिक अभियंत्रण का नियम किसने दिया था? तो ये पावर ने, पापर ने दिया था, कार्ल पापर, तो ये भी सही है। लोकतांत्रिक आत्मनियंत्रण किसने दिया था? तो लेनिन ने दिया था, ठीक है, तो ये गलत है, ठीक है। लोक, लोकतांत्रिक आत्मनियंत्रण जो है लेनिन, लेनिन ने दलीय संगठन के सिद्धांत का निरूपण किया था। लेनिन जो था ये दलीय संगठन, ठीक है, दलीय संगठन के सिद्धांत का निरूपण किया था और लोकतांत्रिक केंद्रवाद शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। मैं तो ये आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा। और सत्ता औचित्यपूर्ण प्रकार जो है मैक्स वेबर का था, ये भी सही है, ठीक है। तो कौन सा सही नहीं है? तो ये आपका सी, सी वाला नहीं सही है, ठीक है। लोकतांत्रिक केंद्रवाद का नाम दिया था लेकिन इसने इस सिद्धांत को नहीं दिया था, इसका सिद्धांत था दलीय संगठन के सिद्धांत, ठीक है, दलीय संगठन के सिद्धांत। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, राज्य की उत्पत्ति के ऐतिहासिक सिद्धांत के तत्व किसमें पाए जाते हैं? तो ऐतिहासिक सिद्धांत के तत्व जो पाए जाते हैं रक्त संबंध, धर्म, युद्ध, राजनीतिक चेतना, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। राज्य की उत्पत्ति के ऐतिहासिक सिद्धांत के तत्व में जो है रक्त संबंध, धर्म, युद्ध एवं राजनीतिक चेतना, राज्य का विकास किसी एक तत्व से नहीं हुआ है, वरन जैसा कि गैटिल ने कहा है कि रक्त संबंध, धर्म तथा सुरक्षा एवं व्यवस्था की आवश्यकता ने एक संगठन की स्थापना में जो है योगदान दिया और जिससे जो है राज्य का विकास हुआ था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
59 नंबर क्वेश्चन है, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम के अनुसार जो है निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक व्यवस्था के निवेश कार्य में सम्मिलित नहीं है? तो राजनीतिक विकास ये इसमें सम्मिलित नहीं है, ठीक है। संरचनात्मक प्रकारात्मक उपागम के अनुसार जो है राजनीतिक व्यवस्था के निवेश में राजनीतिक समीकरण, हित समूहीकरण और राजनीतिक क्या होता है संचारण, और एक आता है हित समूहन, ठीक है, हित समूहन, और एक आता है हित समूहीकरण तो दिया है, और एक आता है हित स्पष्टीकरण, ठीक है, हित स्पष्टीकरण, और एक आता है राजनीतिक संप्रेषण, ठीक है, राजनीतिक संप्रेषण, संप्रेषण। तो ये सारे तत्व जो हैं रचनात्मक प्रकारात्मक उपागम के राजनीतिक व्यवस्था में निवेश के लिए मुख्य रूप से जाने जाते हैं। राजनीतिक समीकरण, हित समीकरण, समूहीकरण और राजनीतिक संचारण और हित समूहन या कहें वही, और हित स्पष्टीकरण और क्या है राजनीतिक संप्रेषण, ठीक है। तो ये सारे तथ्य जो है इसके अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन सा नहीं पूछा है तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा, राजनीतिक विकास इसके अंतर्गत नहीं आता है। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन राजनीति शास्त्र के अध्ययन का परंपरागत उपागम है? तो राजनीति शास्त्र का परंपरागत उपागम कौन सा है? तो ये व्यवस्था उपागम जो होता है, व्यवस्था उपागम को ही राजनीति शास्त्र के अध्ययन का जो है परंपरा उपागम माना जाता है, ठीक है। परंपरागत पद्धतियों में जो है केवल संस्थागत पद्धति ऐसी है जो राजनीति को दर्शन शास्त्र, इतिहास या कानून का जो है उपाश्रित न मानते हुए इसके स्वाधीन अस्तित्व को मान्यता देती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, राजनीति समाज में मूल्यों के सत्तात्मक आवंटन से संबंधित है। राजनीति की यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? तो ये परिभाषा दी गई है डेविड ईस्टन के द्वारा, ठीक है। डेविड ईस्टन ने कहा था कि डेविड ईस्टन ने जो है केटलिन व लासवेल के प्रतिपादन की कमियों को दूर करने के दूर करने के प्रयास से अपना अलग विचार प्रस्तुत किया और उन्होंने कहा कि राजनीति शास्त्र जो है राजनीति समाज में मूल्यों के सत्तात्मक आवंटन से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे ये परिभाषा दी गई थी डेविड ईस्टन के द्वारा। बासठ नंबर प्रश्न है, किसके विचार में राज्य की छोटी परिधि सामाजिक विकास में व्यवधान बन जाती है? तो ये लॉर्ड एक्टन द्वारा कहा गया था, ठीक है, लॉर्ड एक्टन के द्वारा। लॉर्ड एक्टन ने एक राष्ट्रीय राज्य को बहुराष्ट्रीय राज्य से कम प्रगतिशील माना है और उसमें मानव की स्थिति जो है कूपमंडूक जैसी रहती है, समाज की उन्नति एक रुक जाती है तथा राष्ट्रों की अवस्था उन लोगों जैसी हो जाती है जिन्होंने अपने साथियों का संपर्क त्याग दिया है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, कल्याणकारी राज्य मूलतः संश्लेषण करता है, किसका संश्लेषण करता है? तो ये उदारवाद और समाजवाद का, ठीक है, उदारवाद और समाजवाद का संश्लेषण करता है कल्याणकारी राज्य, ठीक है। आधुनिक युग में राज्य के कार्यों से संबंधित नया सिद्धांत लोक कल्याणकारी सिद्धांत लोकप्रिय हुआ है और लोक कल्याणकारी राज्य से तात्पर्य उस राज्य से है जो जनता के कल्याण के लिए अधिक कार्य करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, राज्य के प्रभावकारी कार्य का क्षेत्र आवश्यक रूप से बाधाओं को दूर करने करना प्रतीत होता है, यह कथन किसका है? तो ये कथन था उदारवाद के द्वारा कहा गया था, ठीक है। उपरोक्त कथन जो है ग्रीन का है ये, ठीक है, और ग्रीन ये उदारवादी था। तो ग्रीन ने जो है रूसो, कांट और हीगल जैसे आदर्शवादी विचारकों की शिक्षाओं का अनुसरण करते हुए जो है उदारवाद की परंपरा को कल्याणकारी राज्य की दिशा में आगे बढ़ाया था। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। पैंसठ नंबर प्रश्न है, राज्य को सकारात्मक रूप से प्रतियोगिता को बढ़ावा देना चाहिए और केवल गैर जबरदस्ती वाले सेवा कार्य करने चाहिए, यह किसका कथन है? तो ये कथन था हेयक का, ठीक है। हेयक ने कहा था राज्य को सकारात्मक रूप से जो है प्रतियोगिता को बढ़ावा देना चाहिए और केवल गैर जबरदस्ती वाले सेवा कार्य करने चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। छाछठ नंबर प्रश्न है, संप्रभुता की सत्ता पर निम्न में कौन सा एक प्रतिबंध जीन बोदा ने स्वीकार करता है? प्रभुसत्ता की सत्ता पर निम्न में से कौन सा एक प्रतिबंध प्रतिबंध जीन बोदा को स्वीकार करता है? तो ये प्रकृति और ईश्वर के कानून को, ठीक है, प्रकृति और ईश्वर के कानून को जो है स्वीकार करता है। संप्रभुता की सत्ता पर प्रकृति और ईश्वर के कानून को जो है जीन बोदा स्वीकार करता है और कहता है कि यह नागरिकों और प्रजाजनों के ऊपर एक ऐसी सर्वोच्च शक्ति की सूचक है जो कानून के बंधनों से नहीं बंधी होती, ठीक है। तो ये ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसने राज्य के कार्यों को सृजनात्मक एवं निषेधात्मक में विभक्त किया? सृजनात्मक और निषेधात्मक में किसने विभक्त किया था? तो जे एस मिल ने किया था, ठीक है। जे एस मिल ने राज्यों के कार्यों को जे एस मिल ने जो है निषेधात्मक एवं सृजनात्मक रूपों में विभाजित किया है और मिल ने जो है व्यक्ति की स्वतंत्रता को सर्वोच्च महत्व देते हुए यह मत रखा कि राज्य को साधारणतः व्यक्ति की गतिविधियों में न हो हस्तक्षेप करना चाहिए और उन पर जो है प्रतिबंध लगाना चाहिए। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है, निम्न निम्न कथनों में से कौन सा कथन राज्य की उत्पत्ति के विषय में मार्क्सवादी सिद्धांत को स्पष्ट करता है? मार्क्सवादी सिद्धांत को स्पष्ट करता है। तो यह है राज्य की उत्पत्ति उत्पादन के शोषण परक संबंध के रक्षार्थ हुई, ठीक है। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मार्क्स के अनुसार जो है राज्य एक ऐसी संस्था है जो एक वर्ग के द्वारा दूसरे वर्ग के दमन व शोषण के लिए स्थापित की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे राज्य की उत्पत्ति उत्पादन जो हुई है वो शोषण परक संबंध के रक्षा कर, करने के लिए हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे मार्क्सवादी सिद्धांत का कहना ये है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, मैकाइवर के अनुसार राज्य के क्या कार्य होने चाहिए? तो मैकाइवर के अनुसार जो है राज्य के कार्य होने चाहिए व्यवस्था, सुरक्षा, संरक्षण एवं विकास। ठीक है, व्यवस्था, सुरक्षा एवं संरक्षण एवं विकास। ठीक है, मैकाइवर की एक पुस्तक थी द मॉडर्न स्टेट, और उसमें उन्होंने राज्य के विकास और कार्यों पर प्रकाश डाला है और उसने जो है राज्य के कार्य के अंतर्गत व्यवस्था, सुरक्षा, संरक्षण और विकास को रखा है। ठीक है, और इसके विपरीत मैकाइवर ने कुछ ऐसे कार्यों का वर्णन किया है जो राज्य को नहीं करने चाहिए, और इसमें उन्होंने बताया था नैतिकता, रीति रिवाजों और फैशन पर जो है नियंत्रण रखना चाहिए। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, राज्य का कार्य नैतिकता की अभिवृद्धि करना नहीं है परंतु सद्जीवन के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर करना है, यह कथन किसका है? तो ये कथन है आपका नौ प्रत्ययवादियों का। ठीक है, नौ प्रत्ययवादियों का। नौ प्रत्ययवादियों में कौन कौन आता है? तो हीगल, ग्रीन एवं बोसांके, इनकी विचारधाराएं जो है नौ प्रत्ययवादियों में आता है। और इन्होंने तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी वन नंबर है, लास्की ने संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत की अनेक धाराओं पर आलोचना की है, निम्नलिखित में से कौन सा आधार उनमें से नहीं है? तो आर्थिक, आर्थिक का आधार उनमें सम्मिलित नहीं है। लास्की ने कहा है कि संप्रभुता के कानूनी सिद्धांत को राजनीतिक दर्शन के लिए उचित मानना असंभव है और राजनीति शास्त्र के लिए यह अस्थायी रूप से जो है लाभदायक होगा, क्योंकि प्रभुसत्ता के सिद्धांत को उसमें जो से निकाल दिया जाए। लास्की ने संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत की ऐतिहासिक, वैधानिक एवं राजनीतिक आधार पर जो है आलोचना की है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी टू नंबर है, निम्नलिखित में से किस एक वक्तव्य में बहुलवाद अंतर्निहित है? बहुलवाद किसमें अंतर्निहित है? क्योंकि समाज संघात्मक है इसलिए सत्ता भी संघात्मक होना चाहिए। इसमें जो है, इस तथ्य में जो है आपका बहुलवाद निहित है, क्योंकि लास्की का जो बहुलवाद है वह कहता है कि चूँकि समाज का स्वरूप संघात्मक है इसलिए सत्ता का स्वरूप भी संघात्मक होना चाहिए। वह व्यावसायिक प्रतिनिधित्व के प्रणाली के आधार पर जो है राज्य की प्रभुसत्ता को विकेंद्रित करके दूसरे समुदाय को देना चाहता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी थ्री नंबर है, संप्रभुता की एकलवादी अवधारणा प्रधानता स्वीकार करती है। तो संप्रभुता की एकलवादी अवधारणा किसकी प्रधानता को स्वीकार करती है? तो ये स्थापित विधि की प्रधानता को स्वीकार करती है, स्थापित विधि की। ठीक है, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कानून के दृष्टि से जो है राज्य की सत्ता अनंत, सर्वोच्च और असीम है और इस सिद्धांत को जो है प्रभुसत्ता का एकलवादी सिद्धांत कहा जाता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न है, किसने निरंकुश एकलवाद तथा ठोस एकलवाद को विभेदित किया है? दोनों में अंतर किसने बताया है, निरंकुश एकलवाद और ठोस एकलवाद को?
तो ये मैबाट ने बताया है, ठीक है, मैबाट ने। निरंकुश एकलवाद को जो है अधिनायकवाद भी कहा जाता है, जबकि ठोस एकलवाद का अर्थ राजतंत्र से लगाया जा सकता है, ठीक है। मैवाट ने जो है इसमें अंतर प्रस्तुत किया था, तो ये ऑप्शन करेक्ट होगा। सेवेंटी फाइव नंबर प्रश्न है, मार्क्सवादी ऐतिहासिक भौतिकवाद का अर्थ है। मार्क्सवादी ऐतिहासिक भौतिकवाद का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है इतिहास की आर्थिक व्याख्या, ठीक है, इतिहास की आर्थिक व्याख्या, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। मार्क्स द्वारा जो है आर्थिक आधार पर की गई इतिहास की आर्थिक व्याख्या से हमारा तात्पर्य मार्क्स द्वारा प्रतिपादित इस तथ्य से है कि मानव समाज के विकास का इतिहास किन्हीं दैवी परिस्थितियों के कारण नहीं वरन भौतिक व आर्थिक परिस्थितियों के अनुसार होता है, ठीक है, तथा उन विकास के कुछ निश्चित वस्तुगत नियम भी होते हैं। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, कानून असीम संप्रभुता संपन्न के निर्देश की अभिव्यक्ति नहीं है, वह सामाजिक सुदृढ़ता की व्यवस्था है, यह विचार किसका है? तो यह विचार है आपका डिग्बी का, ठीक है, बी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। डिग्बी कहता है संप्रभु कानून का निर्माता नहीं वरन स्वयं संप्रभु ही कानून की उत्पत्ति है। कानून केवल केवल सामाजिक आवश्यकताओं का प्रकाशन होता है, ठीक है। Clark, Sidgwick, Wilson, Green, Willoughby ने जो है, इन सभी ने जो है ऑस्टिन के इस मत का भी खंडन किया है कि संप्रभु के ही आदेश कानून है, क्योंकि रीति रिवाजों की उपेक्षा कोई संप्रभुता नहीं कर सकता है और वे संप्रभु के आदेश भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, राजनीतिक समाजवाद का उद्देश्य क्या है? तो राजनीतिक समाजवाद का उद्देश्य है समानता पर आधारित समाज की अवस्था स्थापना। समानता पर आधारित जो है समाज की स्थापना राजनीतिक समाजवाद का मुख्य उद्देश्य माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी एट नंबर है, सर्वहारा वर्ग के अधिनायक तत्व को किसने समाजवाद की राज्यवादी मिथ्या कहा है? तो ये कहा है स्टाजानोविक ने, स्टोजानोविक ने, ठीक है। सर्वहारा वर्ग के अधिनायक तत्व की स्थापना जो है पूंजीवाद के विरुद्ध क्रांति के पश्चात मजदूर वर्गों के सत्ता पर अधिकार के बाद होती है और इस अवस्था को जो है समाजवाद या संक्रमण काल भी कहा जाता है और इसे ही जो है स्टो स्टोजानोविक ने जो है समाजवाद की राज्यवादी मिथ्या कहा था, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी आपका सही हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर है, आधुनिक व्यक्तिवाद स्वतंत्रता की मांग करता है। तो आधुनिक व्यक्तिवाद स्वतंत्रता की मांग करता है किसके लिए? तो ये समूह के लिए करता है, ठीक है। आधुनिक व्यक्तिवाद समूह के लिए स्वतंत्रता की मांग करता है। उसके अनुसार जो है राज्य व्यक्तियों का समूह मात्र है तथा इसलिए व्यक्तिक हित की दृष्टि से जो कुछ ठीक है वही सामाजिक और राजकीय हित की दृष्टि से भी ठीक होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
एट्टी नंबर क्वेश्चन है, एक समसामयिक मार्क्सवादी विचारक जिसने मार्क्सवाद के मानवतावादी सिद्धांत को चुनौती दी और उसकी जो है संरचनात्मक व्याख्या पर बल दिया था, तो ये किसने दिया था? तो लुई आल्थूसर, ठीक है, लुई आल्थूसर ने दिया था। लुई आल्थूसर ने, ने जो है मार्क्सवाद के मानवतावादी सिद्धांत को चुनौती दी थी तथा उसकी संरचनात्मक व्याख्या पर जो है बल दिया था और इसका उल्लेख आल्थूसर ने जो है अपनी पुस्तक ऑफ मार्क्स में किया था। इनकी एक पुस्तक है ऑफ मार्क्स, ऑफ मार्क्स में जो है इसका व्यवस्था किया था, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 81 नंबर है, उदारवाद का मूल सिद्धांत है। तो उदारवाद का मूल सिद्धांत क्या है? तो उदारवाद का मूल सिद्धांत होता है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, ठीक है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता। उदारवाद का जो है मूल मंत्र व्यक्तिगत स्वतंत्रता है तथा यह एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था का प्रतिपादन करता है जिसमें व्यक्ति को किसी अन्य सत्ता के अधीन पंग होकर, अर्थात कहा जाए तो गूंगा होकर जो है जीवन व्यतीत करना न पड़े। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। बयासी नंबर प्रश्न है, किसका विश्वास था कि अराजकतावाद मनुष्य के नैतिक विकास का प्राकृतिक लक्ष्य है? तो ये था टॉलस्टॉय का, ठीक है। टॉलस्टॉय के अनुसार जो है अराजकतावाद मनुष्य के नैतिक विकास का प्राकृतिक लक्ष्य है। 83 नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटेन की बेवरिज रिपोर्ट ने किस सिद्धांत का समर्थन किया है? ब्रिटेन की जो बेवरिज रिपोर्ट थी वो किस सिद्धांत का समर्थन किया था? तो ये कल्याणकारी राज्य का समर्थन किया था, ठीक है। ब्रिटेन की बेवरिज रिपोर्ट ने कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत का समर्थन किया था। यह रिपोर्ट कब आई थी? तो यह रिपोर्ट आई थी 1942 में, ठीक है, 1942 में यह प्रस्तुत की गई थी। 84 नंबर है, अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख सिद्धांत क्या बताता है? तो ये बताता है व्यक्तियों की गणना, कैलकुलस का निरूपण करता है, जो व्यक्तियों के अधिकतम सुख में जो है सामंजस्यता लाकर सुख के कुल योग का निर्धारण करता है। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख सिद्धांत बेंथम द्वारा जो ये दिया गया था, आप लोग जानते होंगे ये किसके द्वारा, तो बेंथम द्वारा दिया गया था। और उन्होंने कहा, बेंथम ने माना था कि सुख और दुख काल्पनिक वस्तुएँ नहीं हैं, बल्कि ये बाकायदा माप तौल की वस्तुएँ हैं। उसने भिन्न भिन्न प्रकार के सुखों में जो है गुणात्मक अंतर का खंडन करते हुए परिमाणात्मक अंतर पर जो है बल दिया था। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 85 नंबर क्वेश्चन है, मैकफरसन को स्वतंत्रता के एक नवीन विचार के प्रतिपादक के रूप में माना जाता है। यह विचार किसका है? तो यह विचार जो है किसका है? तो ये सृजनात्मक स्वतंत्रता का ये अवधारणा है, ठीक है। यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मैक मैकफरसन ने उदारवादी सिद्धांत के अंतर्गत जो है स्वतंत्रता की संकल्पना पर प्रहार करते हुए सृजनात्मक स्वतंत्रता का प्रतिपादन किया था, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
86 नंबर क्वेश्चन है, उदारवादी जनतंत्र के लिए निम्न में से किसका होना अनिवार्य है? उदारवादी जनतंत्र के लिए किसका होना अनिवार्य है? तो उदारवादी जनतंत्र के लिए जो है राजनीतिक दल का होना अनिवार्य है, ठीक है। उदारवादी जनतंत्र के लिए जो है राजनीतिक दल अनिवार्य होते हैं, क्योंकि विचारधारा पर जो है आधारित राजनीतिक जल दल साम्यवादी प्रवृत्ति के होते हैं, अतः उदारवादी जनतंत्र के लिए जो है राजनीतिक दलों का होना अनिवार्य है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। 87 नंबर क्वेश्चन है, किसके अनुसार प्रजातंत्र काले रक्षकों का कुलीन तंत्र है? तो ये है टेरीलैंड, टेलीरैंड के अनुसार, ठीक है। टेलीरैंड के अनुसार जो है प्रजातंत्र काले रक्षकों का कुलीन तंत्र है, ठीक है। तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अट्ठासी नंबर प्रश्न है, सीले, ऑस्टिन, लिंकन एवं डाइसी के अनुसार प्रजातंत्र का विचार है। तो प्रजातंत्र का विचार कैसा है? तो राज्य सरकार का एक स्वरूप है, ठीक है। सीले, ऑस्टिन, लिंकन, डाइसी के अनुसार प्रजातंत्र सरकार का एक स्वरूप है, ठीक है। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रजातंत्र, उन्होंने ये सभी ने बताया था कि प्रजातंत्र वह शासन है जिसमें व्यक्ति का भाग होता है, और ऑस्टिन कहता है प्रजातंत्र वह शासन है जिसमें जनता का जो है अपेक्षाकृत बड़ा भाग शासन करता है, ठीक है। और सभी ने अपने अपने मत से परिभाषा दिया था, जिसमें सभी के परिभाषा को देखा जाए तो वो जो है सरकार का एक स्वरूप माना था प्रजातंत्र को, ठीक है। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 89 नंबर प्रश्न है, स्वतंत्रता के तीन प्रकारों के बीच बार्कर ने विभेद किया, तो वे कौन कौन से विभेद थे? तो वो विभेद थे आपका नागरिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। बार्कर ने स्वतंत्रता का वर्गीकरण किया था, नागरिक स्वतंत्रता, उसके बाद राजनीतिक था, उसके बाद आर्थिक था, उसके बाद एक राष्ट्रीय था, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। तो चार प्रकार की स्वतंत्रताओं का जो है विभेद किया था। तो यहाँ पे आर्थिक तक दिया है और राष्ट्रीय नहीं दिया है, तो यहाँ पे राष्ट्रीय भी होना चाहिए, ठीक है। तो नागरिक और नागरिक, राजनीतिक, आर्थिक और राष्ट्रीय। नाइन्टी नंबर क्वेश्चन है, भेद सिद्धांत राल्स का न्याय सिद्धांत से तात्पर्य है। राल्स के न्याय सिद्धांत को भेद सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। तो इसका तात्पर्य है जो उन्होंने भेद सिद्धांत दिया था उसमें जो है आय और संपदा की असमानताएं उसी स्थिति में उचित मानी जा सकती हैं यदि वे न्यूनतम लाभान्वित के लिए जो है अधिकतम लाभकारी हों, ठीक है। इस सिद्धांत में ये बताया गया था, ठीक है। इसमें कहा गया था कि आय और जो संपदा की असमानताएं हैं उसी स्थिति में उचित मानी जाएंगी यदि वे न्यूनतम लाभान्वित के लिए जो है अधिकतम ला, लाभकारी हों, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये सिद्धांत उन्होंने अपनी पुस्तक में ये थ्योरी ऑफ जस्टिस में दिया था, ठीक है। ये थ्योरी ऑफ जस्टिस में इन्होंने दिया था, किसने? राल्स महोदय ने।
नाइन्टी वन नंबर है, कौन सा युग में सुमेलित है? तो इसमें सुमेलित संपत्ति मानव श्रम के उत्पाद के रूप में पौधे, ठीक है, पौधों, ये किसने कहा था? ये पौधों लिख दिया, पौधों लिखना चाहिए था, तो ये भी गलत है। ये कहा था संपत्ति मानव श्रम के उत्पत्ति के रूप में, तो ये कथन था लॉक का, ठीक है, लॉक का था, तो ये गलत हो जाएगा, सुमेलित नहीं है। संपत्ति के चोरी के रूप में मार्क्स, ठीक है, संपत्ति के चोरी के रूप में इसको प्रोधो ने कहा था, ठीक है, प्रोधो ने इसको कहा था। यहाँ पे पौधो नहीं, ये प्रोधो था, लेकिन ये भी नहीं सही होगा, लॉक ने कहा था। और संपत्ति उपकरण के रूप में अरस्तु, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। संपत्ति जो है उपकरण के रूप में ये कहा था, अरस्तु ने कहा था। और संपत्ति अतिरिक्त मूल्य के हथियाने के रूप में लॉक, ठीक है, तो ये लॉक नहीं कहा था, बल्कि ये कहा था किसने? तो ये मार्क्स ने कहा था, ठीक है, मार्क्स ने कहा था, ठीक है। संपत्ति जो है, संपत्ति के बारे में सबने डेफिनेशन दिया है, तो संपत्ति मानव श्रम के उत्पाद के रूप में है, तो ये जॉन लॉक ने कहा था, ठीक है। और संपत्ति चोरी के रूप में है, ये मार्क्स नहीं बल्कि प्रोधो ने, प्रोधो ने कहा था। और संपत्ति उपकरण के रूप में है, अरस्तु ने कहा था, तो ये यही सही आपका सुमेलित है। और संपत्ति अतिरिक्त मूल्य के हथियाने के रूप में है, तो ये लॉक नहीं जो है किसने कहा था? तो मार्क्स ने कहा था। तो यहाँ पे पूछ रहा है आपसे कौन सा सही सुमेलित है, तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। 92 नंबर क्वेश्चन है, किस किस किनके नाम संपत्ति के आदर्शवादी विचार से संबंधित है? तो किसके नाम है? तो ग्रीन एवं कांट के, ठीक है, ग्रीन एवं कांट के। आदर्शवादी विचारकों ने संपत्ति को व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक माना है। इसमें ग्रीन, हीगल, इसमें ग्रीन, कांट, हीगल ये सब नाम प्रमुख रूप से आते हैं, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। 93 नंबर क्वेश्चन है, निम्न विचारकों में से किसने प्राकृतिक अधिकारों को मनोवैज्ञानिक रूप के साथ मिलाया था? तो ये आपका स्पेंसर हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। स्पेंसर ने जो है प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत को मनोवैज्ञानिक रूपक के साथ जो है मिलाकर प्रस्तुत किया था, तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। 94 नंबर क्वेश्चन है, लास्की के अनुसार निम्न में से कौन सी एक अधिकारों के उपयोग के लिए महत्वपूर्ण शर्त है? तो राज्य को विकेंद्रित होना चाहिए, ठीक है, राज्य को विकेंद्रित होना चाहिए। लास्की की एक पुस्तक थी, एक ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स, और उसमें जो है अधिकारों की व्याख्या किया था उन्होंने उसने, और उन्होंने कहा था राज्य को विकेंद्रित होना चाहिए। और लास्की के शब्द में एक और बात कही गई थी कि आधुनिक राज्य का बेजोड़ जो है विकेंद्रीकरण अधिकारों के आदर्श रूप का शत्रु है, ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
95 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस विचारक ने राजनीतिक क्षय का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? राजनीतिक क्षय का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो यस हंटिंगटन ने, ठीक है, यस हंटिंगटन ने राजनीतिक क्षय के सिद्धांत का प्रतिपादित किया था, ठीक है, तो ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 96 नंबर क्वेश्चन है, रा, राष्ट्र एक धर्म है जो ईश्वर प्रदत्त है, यह कथन किसका है? तो ये अरविंद घोष का है, ठीक है। राष्ट्र एक धर्म है जो, जो धर्म है जो ईश्वर प्रदत्त है, यह कथन जो है प्रसिद्ध क्रांतिकारी थे अरविंद घोष, और उनके द्वारा ये कहा गया था, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। 97 नंबर प्रश्न है, स्वतंत्र व्यक्ति वह है जो लोहे की जंजीरों में जकड़ा नहीं है, न जेल में बंदी है, न दंड के भय से एक दास की भांति आतंकित है, चील की भांति उड़ान न भर सकने या व्हेल की भांति तैर तैर न सकने को स्वतंत्रता का अभाव नहीं कहा जा सकता। हैबेल्टियस की यह यह अवधारणा स्वतंत्रता की किस पक्ष को धारण करता है? तो ये कथन तो हैबेल्टियस का है, आप लोग जान लीजिए, ठीक है। और उसमें उन्होंने कहा था कि ऐसे आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के अवरोधों का अभाव मानती है जो वैयक्तिक क्रिया में बाधा डालते हैं, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। इन्होंने कहा था आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के अवरोधों में अभाव अभाव मानती हैं जो व्यक्ति जो वैयक्तिक क्रिया में बाधा डालते हैं। उन्होंने कहा था कि स्वतंत्र जो व्यक्ति वह है जो लोहे की जंजीर में नहीं जकड़ा हो, जेल में बंद ना हो, दंड के भय से दास की बात न रह रहा हो, वो उसको चील की भांति उड़ान करना चाहिए, व्हेल की भांति तैरने के स्वतंत्रता होना चाहिए। तो इन्हीं आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के सामंजस्य को उन्होंने स्वीकार किया था। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 98 नंबर है, निम्नलिखित अवधारणाओं के विषय में ग्रीन की प्राथमिकता का निर्धारण कीजिए। ग्रीन की प्राथमिकता का निर्धारण करना है तो उन्होंने सबसे पहले क्या माना था? तो सबसे पहले उन्होंने कहा था चेतना, ठीक है, चेतना की जागृत होनी चाहिए। और दूसरे नंबर पे कहा था चेतना के बाद स्वतंत्रता आना चाहिए, ठीक है, स्वतंत्रता आना चाहिए। उसके बाद जो है कहा था स्वतंत्रता के बाद ही अधिकार का होना चाहिए, फिर राज्य का अस्तित्व होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। पहले पे चेतना आता है, फिर स्वतंत्रता आता है, फिर अधिकार आता है, तब सबसे लास्ट में जो है वो राज्य का वर्णन किया था, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 99 नंबर है, किसने राज्य को मानव मस्तिष्क का बृहद रूप कहा है? तो ये कहा है प्लेटो ने, ठीक है। प्लेटो ने जो है राज्य को मानव मस्तिष्क का बृहद रूप माना है, तो ए डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा।
सवा नंबर क्वेश्चन है, वह कहता है ज्ञानवर्धक अराजकतावाद की स्थिति है जहां हर कोई स्वयं अपना शासक है, वह कौन है? तो वह प्रिंस क्रोपाटकिन। ठीक है, प्रिंस क्रोपटा, क्रोपटाकिन ने जो है ज्ञानवर्धक अराजकतावाद की बात किया था। ठीक है, प्रिंस क्रोपा, क्रोपाटकिन, इन्होंने जो है ज्ञानवर्धक अराजकतावाद की स्थिति को बताया था। ठीक है, तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रहे महत्वपूर्ण पचास प्रश्न। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।